Hello, good morning to all of you. Welcome to MakeMyExam an official YouTube channel of IBT. तो दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है। हर मंगलवार जैसा कि हमने आपसे वादा किया है कि सुबह 10 बजे weekly current affairs the wake up show लेकर आपके समक्ष हम मौजूद होंगे। तो मैं Kumar Sambhav आप सभी के समक्ष मौजूद हूं 29 जून से लेकर 5 जुलाई के Current Affairs को लेकर। तो जल्दी से हमारे साथ जुड़ जाइए आज के इस सफ़र में, जहां पर हम यूट्यूब और फेसबुक के ऊपर साइमल्टेनियसली लाइव हैं और हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे 29 जून से 5 जुलाई के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs को पहले न्यूज़ के फॉर्मेट में और उसके बाद हम उसके आज ही के सेशन से जुड़ा हुआ इंपॉर्टेंट जीके जो है MCQ फॉर्मेट में क्विज को भी अटेंड करेंगे। तो हमारे साथ स्टूडेंट्स जो हैं वो जुड़ चुके हैं और मैं सभी स्टूडेंट्स को जो देख रहे हैं हमें, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए, अपने कलीग्स के साथ, अपने फेलो स्टूडेंट्स के साथ, कि इस सेशन का लाभ जो है उन सभी विद्यार्थियों को मिल सके। तो समय को ज़ाया किए बगैर हम चलते हैं अपने first news of the day की तरफ, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 29 जून से 5 जुलाई का करंट अफेयर जो आपके समक्ष मौजूद है। तो first news is Maharashtra launched world's largest plasma therapy trial under project Platina. तो यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन से स्टेट ने, महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने वर्ल्ड का लार्जेस्ट, दुनिया का सबसे लार्जेस्ट प्लाज्मा थेरेपी ट्रायल जो है कोविड 19 को लेकर, कोरोना वायरस 19 को लेकर जो प्रोजेक्ट स्टार्ट किया उसका नाम क्या रखा है, प्लेटिना। वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए जो कोविड 19 कोरोना वायरस से जो पीड़ित जो पेशेंट्स थे जो अब स्वस्थ हो चुके हैं, ऐसा पाया गया है कि उनके प्लाज्मा से एंटीडोट्स बनते हैं और वो फायदा करते हैं कोरोना वायरस के नए मरीजों के इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए। तो ये बहुत ज़रूरी है कि जो व्यक्ति स्वस्थ हो चुके हैं समाज की भलाई के लिए प्लाज्मा अपना डोनेट करे। प्लाज्मा क्या होता है? ब्लड का ही पार्ट होता है जो लिक्विड फॉर्म में होता है। तो वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज, दुनिया का सबसे बड़ा ट्रायल, क्योंकि आपको पता है इंडिया में सबसे ज्यादा एक्टिव केस जो है किस इंडियन स्टेट में है, महाराष्ट्र में है, जहां पर लगभग लगभग 1.7 लाख से ज्यादा केसेस आ चुके हैं। तो वहां के लिए बहुत ही जरूरी news. The world's largest convalescent plasma therapy. Convalescent का मतलब होता है जो मरीज अब स्वस्थ हो चुके हैं, उसके प्लाज्मा थेरेपी की बात हो रही है कि the world's largest convalescent plasma therapy trial project was launched on 29th June 2020 by the Maharashtra state government. The name of the project is Platina, which is very important, जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि किस राज्य ने और उस प्रोजेक्ट का नाम क्या है, प्लाज्मा थेरेपी प्रोजेक्ट का नाम क्या है, जो दुनिया का सबसे लार्जेस्ट प्लाज्मा थेरेपी ट्रायल होगा कोविड नाइनटीन पेशेंट्स के ऊपर। The project was virtually launch by the chief minister of Maharashtra Uddhav Thackeray. Uddhav Thackeray ji के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। For this trial project the Indian Council of Medical Research has given the approval to conduct plasma therapy in COVID nineteen positive patients admitted in 21 government hospitals in Maharashtra. Maharashtra के 21 सरकारी अस्पतालों में, जिसमें से 4 अस्पताल जो हैं वो मुंबई के हैं, उसमें आईसीएमआर ने, Indian Council of Medical Research ने अनुमति दे दी है कि आप प्लाज्मा थेरेपी का ये सब, ये जो सबसे बड़ा ट्रायल है आप उसे कर सकते हैं। तो मैं फिर से बता दूं कि प्लाज्मा क्या होता है, ब्लड का ही एक लिक्विड पार्ट होता है। जब ब्लड में से हम आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स को हटा देते हैं, तब जो हमारे पास बचता है एंजाइम, सॉल्ट, वाटर ये या प्रोटीन, इसको हम प्लाज्मा बोलते हैं, जो लाइट येलो कलर का होता है। तो प्लाज्मा एक ऐसी चीज है जो एंटीडोट क्रिएट कर रही है, किसके लिए? तो जो स्वस्थ हुए मरीज है, कोरोना वायरस से जो स्वस्थ हुए हैं, उसकी इम्यूनिटी अच्छी थी तो वो स्वस्थ हो गए, तो उनका प्लाज्मा अगर करंट पेशेंट्स में डाल दिया जाए तो उसका असर बहुत ही बेहतरीन दिख सकता है। इसको लेकर प्लेटिना नाम का ये प्रोजेक्ट जो है महाराष्ट्र सरकार ने लॉन्च किया है। तो महाराष्ट्र की कैपिटल इज मुंबई, सबको पता है, लेकिन मैं आपसे पूछूंगा what is the winter capital of Maharashtra? Maharashtra की विंटर कैपिटल क्या है, जल्दी से बताइएगा। उसके अलावा मैं आपको लेकर चलता हूं, उद्धव ठाकरे चीफ मिनिस्टर हैं और गवर्नर कौन है महाराष्ट्र के? Bhagat Singh Koshyari. Bhagat Singh Koshyari is the current governor of Maharashtra. Chief Minister of Maharashtra is Uddhav Thackeray. Mumbai जो है कैपिटल ऑफ महाराष्ट्र है, लेकिन विंटर कैपिटल मैंने आपसे पूछा है। तो बिल्कुल यहां पर सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत है। आज ये क्लास जूम पर नहीं आ रही है, जूम पे नहीं है क्लास, ये सिर्फ क्लास आपको मिल रही है यूट्यूब और फेसबुक के ऊपर। बिल्कुल किशोर शेट्टी बिल्कुल सही उत्तर। नागपुर जो है is the winter capital of Maharashtra, मतलब विंटर सेशन जो है महाराष्ट्र विधानसभा का वो नागपुर में लगता है सर्दियों के मौसम में। तो बिल्कुल सही आप सभी का उत्तर। चलते हैं हम अगले न्यूज की तरफ। नेक्स्ट न्यूज ये रहा आपके सामने, Bengaluru the capital of Karnataka becomes India's only city In top 30 global startup ecosystem ranking GSER 2020। तो ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट या रैंकिंग 2020 स्टार्ट किया गया, जिसका पूरा नाम है the new normal for the global startup economy and the impact of COVID 19। तो इस पूरे रिपोर्ट का नाम क्या है? The new normal for the global startup. पूरी दुनिया का जो स्टार्टअप है, स्टार्टअप का मतलब क्या होता है? एक ऐसा बिजनेस, एक ऐसा एंटरप्रेन्योरशिप जो नए आइडियाज और इनोवेशंस के साथ स्टार्ट किया गया है। न्यू आइडियाज और इनोवेशंस के साथ स्टार्ट किया गया बिजनेस, बिजनेस नहीं कहलाता है, स्टार्टअप और एंटरप्रेन्योरशिप उसको कहते हैं। तो यहां पर एक रिपोर्ट निकाला गया है और वो रिपोर्ट कोविड 19 का इंपैक्ट क्या पड़ा है स्टार्टअप के ऊपर, और ये ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग है। इकोसिस्टम का मतलब क्या होता है कि आपकी कंट्री के अंदर स्टार्टअप के लिए, एंटरप्रेन्योरशिप के लिए और जो नए आइडियाज और इनोवेटर्स है उसके लिए कैसा माहौल है, और वो माहौल डिपेंड करता है आपकी परफॉर्मेंस के ऊपर। मीट्रिक्स क्या क्या है, पैमाना क्या है, परफॉर्मेंस, उसको फंडिंग कौन कर रहा है। कई बार न्यू स्टार्टअप्स को फंडिंग की प्रॉब्लम आती है, देन कनेक्टेडनेस की प्रॉब्लम आती है कि वो कई कंपनी से जुड़ पाते हैं या नहीं जुड़ पाते, उनके आइडियाज कई बड़ी कंपनीज को पसंद आते हैं कि नहीं आते हैं, टैलेंट और नॉलेज, इन चीजों को आधार मानकर आपकी कंट्री के अंदर, आपकी सिटी के अंदर वो कितना बेहतरीन इकोसिस्टम बना रखा है वो तय करता है इस रैंकिंग को। और पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में ये जो लिस्ट निकाली है 100 सिटीज की, तो उसमें टॉप 30 में इंडिया का सिर्फ एक शहर है जिसको हम बेंगलुरु कहते हैं, और इंडिया का स्टार्टअप कैपिटल भी कहते हैं इसको, बेंगलुरु को स्टार्टअप कैपिटल। तो वो 26वें पायदान पे आया है, 26th पोजीशन पे आया, which is very important for your upcoming exam. तो ये रिपोर्ट किसके द्वारा? स्टार्टअप जीनोम, ये स्टार्टअप जीनोम नाम की कंपनी है। ये कंपनी स्टैब्लिश हुई थी 2010 में। स्टार्टअप जीनोम एक कंपनी है जो स्टार्टअप को लेकर, एंटरप्रेन्योरशिप को लेकर एडवाइस करती है, रिसर्च कंपनी करती है, सरकारों को और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स और प्राइवेट कंपनीज को ये एडवाइस करती है, सलाह मशविरा देती है। इस कंपनी का नाम है स्टार्टअप जीनोम, जिस जिन्होंने ये रैंकिंग निकाली है। ये कंपनी स्टैब्लिश हुई थी 2010 में और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? यूएसए में, कैलिफोर्निया यूएसए में इसका हेडक्वार्टर है। तो Bengaluru popularly known as the startup capital of India, has added another milestone as it become the only city in the country to be included in world's top 30 startup ecosystem ranking and placed on 26th position. तो दुनिया के टॉप 30 शहरों में जहां पर स्टार्टअप का माहौल बहुत अच्छा है, उस स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग में दुनिया के टॉप 30 शहर में इंडिया का इकलौता शहर है जो 26वें पायदान पे आया है। At the same time nation's capital Delhi, New Delhi का पोजीशन क्या रहा पूरी दुनिया में? 36th in the list. While California Silicon Valley, USA का जो सिलिकॉन वैली है, भारत का सिलिकॉन वैली बेंगलुरु को कहा जाता है, लेकिन यूएसए का सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है? कैलिफोर्निया को। वो इस लिस्ट में नंबर वन पे रहा, कैलिफोर्निया नंबर वन पे रहा। और हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है बेंगलुरु, ट्वेंटी सिक्स्थ पोजीशन पे रहा। और कौन-कौन से पैरामीटर के ऊपर ये, अ, रैंकिंग निकाला गया? परफॉर्मेंस, फंडिंग, कनेक्टेडनेस, टैलेंट और नॉलेज। तो देखते हैं आपके कमेंट्स क्या हैं और उसके बाद चलते हैं हम अगली खबर की तरफ। बिल्कुल बहुत खूब आप सभी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हम हर हफ्ते MakeMyExam और IBT आपके लिए जो है, अ, बेहतरीन पैकेजेस लेकर आता है, क्योंकि अभी जो ministry of home affairs and HRD ministry ने अनाउंस कर रखा है कि हम अभी ऑनलाइन ही ऑनलाइन जो है वो सारे लेक्चर्स लेने पड़ेंगे। 31 जुलाई तक तो पूरा ऑर्डर आ चुका है कि कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस नहीं खुलेंगे, तो हमारे लिए सिर्फ एक ही उम्मीद है, वो है ऑनलाइन। तो ऑनलाइन हमारे साथ जुड़ने के लिए आप डाउनलोड करिए MakeMyExam का ऐप, और उस ऐप के ऊपर आपको ढेर सारी फैसिलिटीज मिलेंगी और बहुत ही यूजर फ्रेंडली ये ऐप बनाया गया है जिसमें हर एक चीज की रिक्वायरमेंट जो स्टूडेंट्स को चाहिए होती है वो यहाँ पे रखा गया है। तो आप इसको डाउनलोड करिएगा MakeMyExam app play store से। तो चलते हैं थर्ड न्यूज की तरफ। Indian government banned 59 Chinese apps for safety, security and integrity of nation. तो भारत चाइना के मध्य जो भी, तो कल खबर आई है कि भारत और चाइना ने अपने कदम थोड़े-थोड़े पीछे खींचे हैं, शांति की तरफ एक कदम जो है, छोटा सा कदम जो है वो बढ़ाया गया है। लेकिन इंडिया चाइना के बीच में जो टेंशन चल रही है, जो अभी एक कंफ्लिक्ट चल रहा है on LAC, line of actual control के ऊपर गलवान वैली के अंदर, उस चीज को देखते हुए भारत सरकार ने चाइना के 59 एप्लीकेशंस जो है, मोबाइल ऐप्स जो है, उसको बैन कर दिया है। लास्ट वीक भी हम लोगों ने बात करी थी इसके ऊपर और आज हम इसके ऊपर डिटेल में बात कर रहे हैं। तो भारत ने क्या एक पॉइंट क्या दिया है, सेफ्टी, सिक्योरिटी और इंटीग्रिटी ऑफ नेशन, भारत की अखंडता, भारत की सुरक्षा और भारत के इस सेफ्टी मेजर को देखते हुए हमारा मानना है कि ये ऐप सिक्योर नहीं है और ये भारत के कई ऐसी जानकारियां, कई ऐसे इंफॉर्मेशंस जो है उसे लीक करते हैं, जिस आधार पर भारत जो है इन ऐप्स को बैन कर रहा है। तो India banned 59 Chinese mobile applications amid border stand off with neighboring country China. The government has cited national security for banning these apps. राष्ट्रीय सुरक्षा का हवाला देते हुए इन उनसठ चाइनीज ऐप्स को बैन किया गया है। The ban covers some of the most popular apps in India like TikTok, ShareIt, UC Browser and WeChat, Cam Scanner. ये कुछ फेमस है, 59 में से कुछ फेमस ऐप्स हैं जिसको बैन किया गया है। तो almost all the apps banned have some preferential Chinese interest and majority have parent Chinese company. या तो बहुत ज्यादा इसमें चाइनीज शेयर धारकों का पैसा लगा हुआ था इन कंपनीज में, या फिर इनकी पेरेंट कंपनी, इनकी जो मेन कंपनी है वो चाइनीज कंपनी होने के कारण इसको बैन किया गया। तो ये लिस्ट आपके सामने मौजूद है जिसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये लिस्ट मौजूद है जिसमें बेसिकली आप देख रहे हैं TikTok, SHAREit, Kwai, UC browser, Baidu map, Shein, Clash of Kings, Dew battery saver, Helo app, बहुत सारे ऐप्स हैं। तो ये जो ऐप्स हैं जिसको आप स्क्रीनशॉट लेकर देख सकते हैं कि कौन-कौन से ऐप जो हैं वो बैन हुए हैं और उसका सब्स्टिट्यूट अल्टरनेटिव भी निकल रहा है और उसमें बहुत सारी इंडियन कंपनीज जो है वो आगे आ रही हैं। चलिए, बहुत खूब, यहाँ पर सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत है और हमारे दिनेश सर भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो बहुत बहुत स्वागत है सर आपका भी। तो चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ। नेक्स्ट न्यूज ये रहा आपके सामने। Union Minister Giriraj Singh launches first edition of Matsya Sampada. मत्स्य का मतलब होता है फिश और संपदा का मतलब होता है एसेट्स। तो मछली पालन जो है ये भी एक संपत्ति से कम नहीं है, संपदा से कम नहीं है। तो इसी को लेकर प्रधानमंत्री जी ने 2020 में, अ, मई 2020 में एक योजना लागू करी थी और उस योजना का नाम रखा था प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। मई 2020 में इस योजना की शुरुआत करी थी, जिसके लिए 20,050 करोड़ इन्वेस्ट किया गया, इतना अमाउंट इन्वेस्ट किया गया इस स्कीम के अंदर, जहां पर मछली पालन, फिशरीज और एक्वाकल्चर से रिलेटेड, एक्वाकल्चर से रिलेटेड जो है वो डाले गए हैं कि इसके अंदर हम कितना और प्रगति कर सकते हैं और इसके जितने भी हितधारक हैं उसको कितना फायदा हो सकता है। तो इसको लेकर एक न्यूज़ लेटर जो है वो न्यूज़ लेटर जो है वो छापा गया है और उस न्यूज़ लेटर के अंदर पूरी डिटेलिंग दी गई है कि प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना जो है उसका क्रियान्वयन जो है, उसका इंप्लीमेंटेशन जो है वो कैसे किया जाएगा। तो union minister for fisheries, animal husbandry and dairying Giriraj Singh. Giriraj Singh किनके मंत्री हैं? फिशरी, एनिमल हस्बेंड्री और डेयरिंग के मिनिस्ट्री हैं। Giriraj Singh has launch the first edition newsletter. तो मत्स्य संपदा जो है एक न्यूज़ लेटर का नाम है, एक न्यूज़ लेटर, एक पत्रिका छापी है जो क्वार्टरली छपेगी मई 2020-21 से, मतलब उन्होंने फर्स्ट क्वार्टर जो है 2020-21, मतलब अप्रैल से लेकर 31 मार्च 2021 एक साल, और हर तीन महीने के बाद अप्रैल, मई, जून, देन जुलाई, अगस्त, सितंबर, इस तरीके से हर तीन महीने के बाद क्वार्टरली इस न्यूज़ लेटर को, इस पत्रिका को छापा जाएगा, जिसके अंदर प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, फिशरीज, एनिमल हस्बेंड्रीज और एक्वाकल्चर से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मौजूद होगी कि किस तरीके से मछली पालन करने वाले को और इससे रिलेटेड जितने भी काम है उनको कैसे फायदा पहुंचाया जा सकता है। और ये स्कीम भारत सरकार ने कब लॉन्च किया था प्रधानमंत्री जी ने? मई 2020 में। और इस स्कीम का इन्वेस्टमेंट कितना था, शुरुआती इन्वेस्टमेंट, तो 20,050 करोड़ रुपए जो है वो शुरुआती इन्वेस्टमेंट इस स्कीम को दिया गया। तो from the first quarter of 2020-21 newsletter Matsya Sampada will be published on a quarterly basis. The operational guidelines for the Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana scheme have also been published in the first edition of the newsletter. कि ऑपरेशनल प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना को ऑपरेशनल कैसे किया जाएगा उसके बारे में पूरी डिटेल जानकारी इस न्यूज़लेटर में पब्लिश है। The newsletter will serve as a means of communication for educating and providing the latest information and developments related to the fisheries and aquaculture sector. तो फिशरी और एक्वाकल्चर सेक्टर से रिलेटेड एजुकेशन प्रोवाइड करना, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना और तमाम तरह की जानकारियां देना उन सभी स्टेक होल्डर्स को जो इनके साथ और इस सेक्टर के साथ जुड़े हुए हैं। तो आपको क्या याद रखना है इस न्यूज से रिलेटेड, मत्स्य संपदा नाम का न्यूज़ लेटर लॉन्च किया है ministry of fisheries, animal husbandry और डेयरिंग ने, गिरिराज सिंह जी ने। और मत्स्य संपदा जो है वो किस योजना से रिलेटेड है, जो क्वार्टरली एक न्यूज़ लेटर पब्लिश किया जाएगा वो किस योजना से रिलेटेड है, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना से रिलेटेड, जिसकी जानकारी मैंने आपके समक्ष रख दी है। अब मैं आपके कमेंट की तरफ आ रहा हूं, तो बिल्कुल सही है, आप सभी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो आपको करना क्या है, हमारे साथ जितने भी स्टूडेंट्स जुड़े हैं उन सभी को ये सूचना दे दी जाए कि हमारा ये जो weekly current affairs the wake up show है हर मंगलवार को सुबह 10 बजे आता है, जहां पर हम पूरे वीक की खबर का डिटेल में एनालिसिस करते हैं और फिर आज ही के शो के अंत में हम आज ही के शो से रिलेटेड क्विज भी अटेंड करेंगे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्विज होगा, जिससे आज का सेशन अच्छे से रिवाइज हो जाएगा। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि इस सेशन को जमकर शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, अपने फेलो स्टूडेंट्स के साथ, कि उनको भी बहुत फायदा पहुंच सके। नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। बहुत ही आसान न्यूज और बहुत ही interesting and yet very important news, that is yellow dustbin for only corona residual in Indore. Indore संभवतः जो है भारत का, पॉसिबली भारत का पहला सिटी बना है जिसने कोरोना से रिलेटेड एक नया डस्टबिन लॉन्च कर दिया है। क्यों? क्योंकि कोरोना के समय इस्तेमाल की जाने वाली पीपी किट्स, मास्क या जितने भी इक्विपमेंट्स हैं उसको आप अलग डस्टबिन में या ओपन में ना फेंके, उसके लिए एक स्पेसिफिक डस्टबिन बना रखा है कि सारा कचरा रिलेटेड टू, सारे डस्टबिन रिलेटेड टू कोरोना वो कहां पर किए जाए, फेंके जाए, तो वो येलो डस्टबिन में। तो इंदौर, मध्य प्रदेश का बहुत ही फेमस शहर इंदौर जो है वो पहला शहर बना है भारत का जिसने येलो डस्टबिन नाम का एक कार्यक्रम चलाया है, जिसमें कोरोना से रिलेटेड जितनी भी आप कह सकते हैं पॉल्यूटेंट्स होगा वो सारा इस डस्टबिन में डाला जाएगा। तो in Madhya Pradesh to prevent corona infection the Indore Municipal Corporation is placing yellow colour dustbins at all major places in the city. This is the third dustbin apart from blue and green colors. तो ऑलरेडी ब्लू एंड ग्रीन कलर्स के डस्टबिन हैं। गीला और सूखा कचरा के लिए भारत सरकार ऑलरेडी ब्लू और ग्रीन कलर का डस्टबिन लॉन्च कर चुकी है, लेकिन येलो कलर का डस्टबिन ये पहली बार लॉन्च किया है इंदौर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ने। And being placed for only corona infected material, corona से इन्फेक्टेड जो भी मटेरियल है उसको ही आ, उसके उपयोग के लिए ये डस्टबिन लगाया गया है। Indore is among the top 10 COVID 19 infected cities of the country. तो टॉप 10 सबसे ज्यादा इन्फेक्टेड पेशेंट्स जो है हमारे इंडिया के जो शहर है उसमें इंदौर भी शामिल है। Indore is possibly the first city, संभवतः इंदौर अपने काइंड का पहला सिटी बन गया है जिसने ये यूनिक डस्टबिन लगाया है। जो पीपल है उससे पहले क्या करते थे, people throw COVID 19 infected PP kits, gloves, mask to green and blue litter bins और आउटडोर्स। तो वो ग्री, ग्रीन या ब्लू डस्टबिन्स में डाल देते थे या आउटडोर कहीं पर भी फेंक देते थे, उससे संक्रमण फैलने का और भी ज्यादा खतरा रहता था, जिसको लेकर ये फैसला यहाँ पर ये कदम उठाया गया। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है और आपको पता होना चाहिए कि इंदौर जो है स्वच्छता सर्वेक्षण में भी नंबर वन पे रहता है। तो इंदौर से पूरी उम्मीद थी कि वो ऐसा कदम जरूर उठाएगा। हम चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ। अगेन वही न्यूज आ गया, स्वच्छ सर्वेक्षण जिसकी बात अभी हम कर रहे थे। 2016 से भारत सरकार ने ministry of housing and urban affair ministry ने एक रैंकिंग निकाला है। सर्वेक्षण का मतलब होता है रैंकिंग, तो स्वच्छ सर्वेक्षण का मतलब है कि क्लीनलीनेस रैंकिंग जो निकाली जाएगी कि भारत के सबसे साफ शहर कौन से हैं। तो 2016 से हर साल ये निकाला जाता रहा है और लगातार तीन सालों से तो इंदौर, मध्य प्रदेश का इंदौर जो है वो नंबर वन पायदान पे रहा है, नंबर फर्स्ट पोजीशन पे रहा है भारत के सबसे साफ शहरों में।
तो sixth edition of Swachh Survekshan survey will be started from fourth January 2021। तो इसका जो छठा एडिशन होगा वो 4 जनवरी 2021 से शुरू होगा। तो since its first edition back in 2016, इसका पहला एडिशन हुआ था 2016 में। 2016 में the Swachh Survekshan survey has been conducted every year, making the process for conducting the survey more robust by redesigning it innovatively. तो यहां पर और ज्यादा मजबूत बनाने के लिए इस सर्वेक्षण को हर साल कुछ ना कुछ नए इनोवेटिव तरीके से इस सर्वे को किया जाता है, जिससे, जिसका मेन मकसद क्या है कि स्वच्छ भारत अभियान के तहत भारत को बिल्कुल गंदगी मुक्त कर देना है और यहाँ पर भारत के सभी शहरों को, सभी स्टेट्स को साफ रखना है। उसी के अंतर्गत हर साल ये सर्वेक्षण होता है, हर साल ये रैंकिंग निकाली जाती है। The tool kit for 2021 and the dates for sixth edition of Swachh Survekshan was launch by Hardeep Singh Puri, जो union minister of state independent charge हैं हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर। तो हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर के द्वारा इसकी अनाउंसमेंट कब की गई? थर्ड जुलाई को। मतलब 4 जनवरी 2021 से सिक्स्थ एडिशन ऑफ स्वच्छ सर्वेक्षण शुरू होगा। इसकी announcement housing and urban affair minister Hardeep Singh Puri ji ने करी है। कब? तो थर्ड जुलाई 2020 को। The tool kit for Swachh Survekshan 2021 indicators introduced will focus on public participation and encouragement for innovators in the city. तो इस 2021 के सर्वेक्षण में पब्लिक पार्टिसिपेशन को, लोगों की भागीदारी को, जन भागीदारी को और बढ़ाया जाएगा और लोगों को और इनकरेज किया जाएगा कि आप अपने शहर को कैसे और साफ रख सकते हैं। The Swachh Survekshan survey 2021 will be conducted from 4 January to 31 January 2021। तो 4 जनवरी से 31 जनवरी 2021 तक ये सर्वेक्षण चलेगा। लेकिन 2020 के सर्वेक्षण के अनुसार सबसे साफ शहर कौन सा है फर्स्ट पायदान पे? इंदौर। ये आपने याद रखना है, इंदौर। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट सेवेंथ न्यूज की तरफ, और ये रहा आपके सामने सेवेंथ न्यूज। वियतनाम जो एक साउथ ईस्ट एशियन कंट्री है, दक्षिण पूर्वी एशियाई देश जो है Vietnam, host online thirty six ASEAN summit amid pandemic. तो इस महामारी के दौर में आसियान, आसियान एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, इसे एशियान या आसियान हम कहते हैं। तो आसियान एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम है जिसका फुल फॉर्म आप नोट डाउन कर सकते हैं, association of, association of South East Asian Nations.
ये स्टैब्लिश हुआ था 8 अगस्त 1967। ये दौर था कोल्ड वॉर का बिटवीन यूएसएसआर एंड यूएसए। ये शीत युद्ध का वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बाद कोल्ड वॉर का दौर था, जहां पर साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज ने शुरुआती पांच देशों के साथ मिलकर एशियान की शुरुआत की थी, जिसमें इन्होंने अपना एक संगठन मजबूत बनाया था कि शीत युद्ध के प्रभाव को कैसे कम किया जाए, कोल्ड वॉर के प्रभाव को कैसे कम किया जाए, और ये जो देश है ना तो यूएसएसआर की तरफ मूव करे और ना ही यूएसए की तरफ मूव करे और अपना एक अलग रास्ता चुने, जिसका नाम इन्होंने एशियान रखा। और इन्होंने कोल्ड वॉर के उस टेंशन को भी कम करने की कोशिश की थी। 8 अगस्त 1967 को इसका गठन हुआ था और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? Jakarta, which is the current capital of Indonesia. और इसके फिलहाल कितने मेंबर्स हैं? 10 मेंबर्स हैं, 10 देश इसके मेंबर्स हैं। कुछ प्रमुख देशों के नाम Indonesia, Malaysia, Singapore, Vietnam, Thailand, Brunei, Cambodia, Laos, Myanmar और इस तरह के कुछ देश जो हैं वो इसके मेंबर्स हैं। 10 देश इसके मेंबर हैं। और कुछ साल पहले भारत सरकार ने भी पहली दफा, भारत सरकार की एक प्रथा रही है कि वो हर साल रिपब्लिक डे पर चीफ गेस्ट बुलाते हैं। जैसे इस साल ब्राजील के प्रेसिडेंट को, जैर बोल्सोनारो को एज अ चीफ गेस्ट बुलाया गया था रिपब्लिक डे फंक्शन के ऊपर, परेड के ऊपर। तो ऐसे ही कुछ साल पहले एशियान के इन 10 देशों के पीएम प्रेसिडेंट को इनवाइट किया था। तो पहली बार ऐसा हुआ था कि 10 देश के पीएम प्रेसिडेंट, उनके प्रमुख भारत में रिपब्लिक डे के ऊपर चीफ गेस्ट के तौर पर, मुख्य अतिथि के तौर पर बुलाए गए थे। तो एशियान हर साल अपना एक सम्मेलन करता है, हर साल अपनी एक मीटिंग करता है। तो इस साल इनका ऑनलाइन मीटिंग कहां पर होस्ट हुआ? वियतनाम ने होस्ट किया। वियतनाम के बारे में थोड़ा सा लिख लें। वियतनाम की कैपिटल इज हनोई और वियतनाम की currency is dong, D O N G dong. Vietnam की कैपिटल हनोई और करेंसी इज डोंग। तो South East Asian leaders held their annual summit, सम्मेलन, हर साल इनका वार्षिक सम्मेलन मीटिंग होता है, by video to show unity and discuss a regional emergency fund to respond to the immense crisis brought by the corona virus pandemic. तो कोरोना वायरस महामारी को लेकर इन 10 देशों ने अपना एक ऑनलाइन मीटिंग किया कि वो किस तरीके से अपने आपको यूनिटी शो करें, एकता शो करें और इस कोरोना वायरस महामारी से लड़ने में एक दूसरे का सहयोग करें। Then long divisive South China Sea conflicts were also in the spotlight. तो साउथ चाइना सी जिसके ऊपर वियतनाम, चाइना और भी कई देशों का विवाद रहा है, वो भी एक प्रमुख मुद्दा रहा डिस्कशन का इस ऑनलाइन मीटिंग के दौरान।
The leaders of the Association of South East Asian Nation talked online due to regional travel restriction and health risk. तो स्वास्थ्य रिस्क को लेकर और अभी जो पाबंदी है विजिट को लेकर एक दूसरे देश में, इसको लेकर इन्होंने ऑनलाइन मीटिंग की। Vietnam the current ASEAN chair, तो इस साल इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा है? Vietnam had plan face to face meeting. Vietnam ने तो प्लान किया था कि फेस टू फेस मीटिंग करेंगे, लेकिन हेल्थ रिस्क को देखते हुए, कोरोना वायरस को देखते हुए ये मीटिंग ऑनलाइन की गई है। बाकी सारी जानकारी मैंने आपको एशियन से रिलेटेड दे दी है। अब आपके कुछ डाउट्स हैं तो वो मैं लेने के लिए कमेंट बॉक्स में आ रहा हूं और मैं देख रहा हूं। बिल्कुल आप सभी का पार्टिसिपेशन बहुत बढ़िया है। टेन कंट्रीज इसकी मेंबर हैं और इसकी करेंसी जो है, वियतनाम की करेंसी जो है वो है डोंग। तो इससे रिलेटेड न्यूज जो है क्या पूछा जाएगा आपसे कि थर्टी सिक्स्थ एशियन ऑनलाइन समिट जो है वो किस देश के द्वारा चेयर किया गया, अध्यक्षता की गई? वियतनाम के द्वारा। वियतनाम की सारी डिटेलिंग बता दी है और एशियन की सारी डिटेलिंग मैंने आपको बता दी है। नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। President gives UP governor Anandiben Patel additional charge of Madhya Pradesh. तो अभी करंटली यूपी की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। तो मध्य प्रदेश के गवर्नर का नाम क्या था अभी रिसेंटली? लालजी टंडन, जो अभी बीमार होने के कारण हॉस्पिटलाइज हैं और स्वास्थ्य श्वास संबंधी उनको कुछ तकलीफें आई थी जिनके कारण जो है वो हॉस्पिटलाइज्ड हैं, जिस कारण से एडिशनल चार्ज जो है वो दिया गया है किनको? आनंदीबेन पटेल को। तो आर्टिकल एक सौ तिरपन, कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल एक सौ तिरपन जो है वो पोस्ट ऑफ गवर्नर की बात करता है। किसी भी स्टेट के अंदर ठीक जैसे केंद्र में राष्ट्रपति होते हैं तो राष्ट्रपति के द्वारा अपॉइंटेड स्टेट के अंदर कौन होते हैं? गवर्नर, राज्यपाल होते हैं, जो एक नॉमिनल हेड होता है स्टेट का, रियल पावर स्टेट का वेस्टेड होता है सीएम और उसके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में। तो article 153 talks about the governor of state. और सेवेंथ अमेंडमेंट 1956 ने क्या कहा था? सातवां संशोधन, कॉन्स्टिट्यूशन के सातवें संशोधन ने क्या कहा था? उसने कहा था कि एक व्यक्ति दो से ज्यादा राज्य का गवर्नर एक समय में अपॉइंट हो सकता है। तो सेवेंथ अमेंडमेंट 1956 ने यह बात कही कि एक व्यक्ति एक समय में दो से ज्यादा राज्य का गवर्नर अपॉइंट हो सकता है। उसी के तहत उत्तर प्रदेश की करंट गवर्नर आनंदीबेन पटेल है, तो मध्य प्रदेश के जो गवर्नर रहे हैं लालजी टंडन करंट, वो अभी बीमार होने के कारण उनकी जगह पर एडिशनल चार्ज किनको दिया गया है मध्य प्रदेश का भी, तो वो दिया गया है आनंदीबेन पटेल को, जो यूपी की गवर्नर है। तो president Ramnath Kovind has given Uttar Pradesh governor Anandiben Patel additional charge of Madhya Pradesh. The UP governor will now the, uh, be discharging the function of governor of Madhya Pradesh. In addition to her duties, uh, she is taking over the post temporarily in the absence of MP governor Lalji Tandon, 85 year old Lalji Tandon को अभी रिसेंटली मेदांता हॉस्पिटल एडमिट किया गया था on June 11 with breathing problem, श्वास सांस संबंधी उनको प्रॉब्लम और फीवर है, जो अभी एक सपोर्टिव वेंटिलेशन के ऊपर है। Then next news is very important related to sports. Ravindra Jadeja, sir Ravindra Jadeja मजाक में सर कहते हैं, इनको सर की उपाधि नहीं मिली है। रविंद्र जडेजा जो भारत के बहुत ही हरफन मौला ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं, तो अभी recently named India's twenty first century most valuable player by Wisden. तो विजडन एक मैगजीन का नाम है, तो विजडन क्रिकेट के द्वारा, विजडन मैगजीन के द्वारा, जो बहुत ही प्रतिष्ठित मैगजीन है क्रिकेट की, उसके द्वारा रविंद्र जडेजा को ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का इंडिया का मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर, ना तो सचिन तेंदुलकर, ना सौरव गांगुली, ना राहुल द्रविड़, ना गवास्कर, ना कपिल देव, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का सबसे मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर जो बताया गया है वो रविंद्र जडेजा को बताया गया। तो allrounder Ravindra Jadeja has been named the most valuable player for India in the twenty first century by Wisden. The thirty year old MVP rating, most valuable player rating, which was calculated using the cricket data analysis tool CricViz, was 97.3. तो इसका एक डेटा निकाला गया क्रिकविज की सहायता से, जो पॉइंट कितना बना इनका 97.3। His rating is second only to Muttiah Muralitharan. तो मुथैया मुरलीधरन दुनिया के सबसे मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर हैं, उसके बाद सेकेंड नंबर पे आते हैं रविंद्र जडेजा। और अगर भारत की बात करें तो सबसे most valuable player Ravindra Jadeja twenty first century के, और पूरी दुनिया की बात करें तो मुथैया मुरलीधरन। तो Wisden use CricViz, a detailed analysis tool in cricket to analyse his performance. तो यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है ये न्यूज है, रविंद्र जडेजा को ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का विजडन के द्वारा, विजडन क्रिकेट के द्वारा मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर जो है वो चुना गया। नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Shrikant Mahadev Vaidya assumes charge as the chairman of Indian Oil Corporation Limited. तो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड के चेयरमैन कौन बने हैं current? Shrikant Mahadev Vaidya. Very important news. और इन्होंने किनको सक्सीड किया है? संजीव सिंह हु है सुपर एन्यूटेड, जो रिटायर हो गए। संजीव सिंह जो रिटायर हो गए, उनकी जगह पे नए इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के चेयरमैन कौन बने हैं? Shrikant Mahadev Vaidya, which is very important. तो in addition to the post he will serve as the chairman of Chennai Petroleum Corporation Limited. तो इस पोस्ट के अलावा वो चेन्नई पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड जो एक रिफाइनिंग सब्सिडरी है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन का ही, वो उसके भी चेयरमैन रहेंगे। और and Indian Oil tanking, tanking Limited जो एक ज्वाइंट वेंचर है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड का, ये उनके भी चेयरमैन रहेंगे। तो श्रीकांत महादेव वैद्य, आपको सिंपल क्या याद रखना है, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन IOCL, ये स्टैब्लिश हुआ था 1959 में और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? New Delhi. Headquarter new Delhi में है। 1959 में Indian Oil Corporation Limited establish हुआ था और इनके करंट चेयरमैन कौन बने हैं? श्रीकांत महादेव वैद्य। नेक्स्ट चलते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन की तरफ और ये जो न्यूज है वेरी इंपॉर्टेंट है। स्विगी जो एक इंडियन कंपनी है जो आप यूज भी करते हैं, इसका इस्तेमाल भी करते हैं ऑनलाइन फूड ऑर्डर करते वक्त, तो Swiggy partnerships with ICICI Bank to launch Swiggy Money. तो Swiggy has launch its own digital wallet. Swiggy ने अपना खुद का डिजिटल वॉलेट लॉन्च किया है कि अगर अब आप स्विगी के ऊपर ऑर्डर करते हैं तो स्विगी वॉलेट की सहायता से आप वो पैसा पे कर, कर सकते हैं। तो Swiggy has launch its own digital wallet Swiggy Money, जिसका नाम क्या रखा है? स्विगी मनी। और इन्होंने किस बैंक के साथ पार्टनरशिप में इस वॉलेट को शुरू किया है? आईसीआईसीआई बैंक के साथ, which to enable a single click checkout experience on its platform. It is an industry first instant digital wallet. और इस इंडस्ट्री का ये पहला डिजिटल वॉलेट है, मतलब स्विगी जिस इंडस्ट्री में काम करता है उसका पहला ये डिजिटल वॉलेट स्टार्ट किया है स्विगी मनी नाम से आईसीआईसीआई बैंक की सहायता से। और Swiggy customer can immediately use the wallet if he or she is an existing ICICI Bank customer. अगर आप स्विगी के साथ साथ आईसीआईसीआई के भी कस्टमर हैं तो आप तुरंत इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप नॉन आईसीआईसीआई के हैं फिर आपका एक गवर्नमेंट आईडी लगेगा और फिर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपको सिंपल क्या याद रखना है, आपसे पेपर में क्या पूछा जा सकता है कि स्विगी नाम की कंपनी ने रिसेंटली अपना स्विगी मनी नाम का डिजिटल वॉलेट शुरू किया है, किस बैंक की सहायता से, किस बैंक की हेल्प से? तो your answer would be ICICI. तो स्विगी जो है ये स्विगी स्टैब्लिश कब हुआ था? 2014 में स्टैब्लिश हुआ और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? बेंगलुरु। बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है। 2014 में ये शुरू हुआ था, ठीक है। और आईसीआईसीआई का फुल फॉर्म मेरे को बता दें आप, आईसीआईसीआई बैंक का फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हम चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ। Former RBI governor C Rangarajan, जिनका पूरा नाम है Chakravarti Rangarajan, receives the first Professor PC Mahalanobis award. बहुत ही फेमस स्टैटिस्टिशियन थे, आंकड़ाविद थे PC Mahalanobis. Second five year plan, Bharat का जो दूसरा फाइव ईयर प्लान है जो 1956 से 61 तक चला, जिसमें हमने इंडस्ट्रियलाइजेशन को, औद्योगिकीकरण को हमने प्रमुखता दी, उसके मॉडल को हमने फॉलो किया था? 56 से 61 सेकेंड फाइव ईयर प्लान में हमने किस स्टैटिस्टिशियन का मॉडल फॉलो किया था? और फादर ऑफ इंडियन स्टैटिस्टिक्स भी कहा जाता है इनको, पीसी महालानोबिस को, प्रशांत चंद्र महालानोबिस को। तो इनके नाम पर ministry of statistics and programme implementation, ये मंत्रालय ने नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे 29 जून को नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे मनाया गया, उसके उपलक्ष्य में पहली बार इसी साल से पीसी महालानोबिस अवार्ड देने की घोषणा की गई है। हर साल ये अवार्ड दिया जाएगा जिन्होंने स्टैटिस्टिक्स को लेकर, इकोनॉमी को लेकर, प्लानिंग को लेकर अगर बेहतरीन काम किया होगा भारत में, उनको ये अवार्ड दिया जाएगा, पीसी महालानोबिस अवार्ड। और ये अवार्ड किसको दिया गया? पहला अवार्ड, फर्स्ट अवार्ड जो इसी साल स्टैब्लिश हुआ ये award ministry of statistics and programme implementation के द्वारा, तो ये अवार्ड दिया गया सी रंगराजन को दिया गया, जो इनका पूरा नाम है चक्रवर्ती रंगराजन, जो आरबीआई के पूर्व गवर्नर रहे हैं। बिल्कुल किशोर शेट्टी जी, बिल्कुल सही उत्तर, industrial credit and investment corporation of India. तो बहुत ही खूब आपका answer, industrial credit and investment corporation of India, ICICI का फुल फॉर्म। तो यहां पर ये न्यूज बड़ा सिंपल सा न्यूज है कि ये award PC Mahalanobis first award जो है ये किसको दिया गया? सी रंगराजन को दिया गया, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पूर्व governor, for his contribution to the national statistical system. मतलब सी रंगराजन ने नेशनल स्टैटिकल, स्टैटिस्टिकल सिस्टम में बहुत योगदान दिया था, जिसके कारण उनको ये अवार्ड दिया गया। The virtual event of national statistics day was streamed live on over various social media platform. तो ये ऑनलाइन ये इवेंट किया गया जिसमें ये अवार्ड दिया गया सी रंगराजन जी को। नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं हम, which is very important. Vice President of India releases a book Future of Higher Education nine Mega Trends virtually. तो online vice president of India कौन है? तो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है एम वेंकैया नायडू। एम वेंकैया नायडू ने अभी एक बुक लॉन्च करी है, उस बुक का नाम है फ्यूचर ऑफ हायर एजुकेशन और उसका पूरा नाम है nine mega trends, future of higher education nine mega trends. ये बुक किसके द्वारा लिखी गई? तो M Venkaiah Naidu virtually release a book future of higher education nine mega trends. The book is authored by C A V Pattabhiram, C A V Pattabhiram, a public speaker, author and teacher, जो एक पब्लिक स्पीकर है, ऑथर है और टीचर है। The virtual event was hosted by ICT academy, Chennai Tamil Nadu की ये एकेडमी है जो not not for profit organisation है, गवर्नमेंट और पब्लिक एंटरप्राइजेस और प्राइवेट एंटरप्राइजेस के ऊपर ये ऑर्गेनाइजेशन आईसीटी एकेडमी जो है वो उन्होंने इस अवार्ड को होस्ट किया और इस बुक को उन्होंने लॉन्च करवाया किनके थ्रू, तो vice president of India M Venkaiah Naidu के द्वारा। The book covers the new norms in the key areas of higher education such as student teacher relationship. तो इस बुक के अंदर क्या कवर हो रहा है कि हायर एजुकेशन का क्या फ्यूचर है, जिसमें स्टूडेंट टीचर का क्या रिलेशनशिप रहेगा, लर्निंग के मेथड्स क्या हो सकते हैं, लेबोरेटरीज एंड एग्जामिनेशंस जो हैं उसके ऊपर हम कैसे काम कर सकते हैं, और एक पैराडाइम शिफ्ट जो आया है, एक बहुत बड़ा परिवर्तन जो आया है हायर एजुकेशन के पैटर्न में, उसके ऊपर कैसे काम किया जा सकता है और हमारे इंडिया में हायर एजुकेशन को, उच्च शिक्षा को और उच्चतर लेवल पे, हाईएस्ट लेवल पे कैसे लेकर जाया जा सकता है, इसको लेकर इस किताब में बात की गई है। तो future of higher education nine mega trends जो है उसके राइटर का नाम याद रख लीजिएगा, सी ए वी पट्टाभिराम, और इस बुक को लॉन्च किया vice president of India M Venkaiah Naidu ने। नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। India likely to get six fully loaded Rafales by July end. आपको क्या बताना है, राफेल नाम का जो ये जेट फाइटर है जो बहुत ही न्यूज में रहा है हाल फिलहाल, तो ये फ्रांस के द्वारा हम ले रहे हैं, फ्रांस देश से हम इसे ले रहे हैं राफेल नाम के जेट फाइटर को, लेकिन फ्रांस की किस कंपनी के द्वारा ये बनाया जाता है? राफेल जो बहुत ही फेमस जेट फाइटर है, ये फ्रांस की किस कंपनी के द्वारा बनाया जाता है? तो इंडिया चाइना के कंफ्लिक्ट को देखते हुए जुलाई एंड तक, जुलाई के अंत तक भारत छह फुली लोडेड राफेल्स जो है उसको मंगाने पर विचार कर रहा है। तो India is likely to get six fully loaded Rafale fighter aircraft by July end amid the ongoing border dispute with China along the line of actual control. LAC के समीप जो इंडिया चाइना का एक डिस्प्यूट चल रहा है उसको लेकर राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट मंगाया जाएगा by the end of July. Six loaded, fully loaded Rafales. The Rafale jets will be fitted with long range Meteor air to air missiles. तो फुली लोडेड के अंदर एयर टू एयर मिसाइल मतलब हवा में से हवा में मारक क्षमता वाला मिसाइल जो है वो भी इसमें लोडेड होगा, जिसका रेंज जो है 150 किलोमीटर स्ट्राइक रेंज, मतलब 150 किलोमीटर तक अचूक निशाना लगाने की क्षमता है राफेल जेट फाइटर के अंदर। The aircraft delivery will depend upon the situation and the ongoing training of IAF pilots in France. तो इंडियन एयरफोर्स के कुछ पायलट्स जो हैं अभी फ्रांस में राफेल उड़ाने की ट्रेनिंग ले रहे हैं, राफेल। तो ये जैसे ही वहां उनकी ट्रेनिंग खत्म होगी तो ये सौदा जो है उसी के अकॉर्डिंग किया जाएगा। And the aircraft will be flown in from France and will be made operational within a few days itself. तो ये फ्रांस में उड़ाया जा रहा है और कुछ ही दिनों में ये इंडिया आएगा और ये ऑपरेशनल कर दिया जाएगा। The original plan was to get four Rafale fighter jets including three twin seater train trainer versions for training the pilots here at Ambala Air Force Station. शुरुआत में क्या प्लान था कि हम तीन फोर राफेल फाइटर जेट मंगाए, जिसमें से तीन जो होंगे वो ट्विन सीटर होंगे, जिसमें ट्रेनर भी बैठा होगा साथ में। लेकिन अब हम कितने मंगा रहे हैं? सिक्स मंगा रहे हैं। और अंबाला एयरफोर्स स्टेशन के ऊपर इसकी तैनाती होगी। The air force station will be the first base of the Rafale fighter jets in India. तो आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि राफेल जेट फाइटर का पहला एयरफोर्स स्टेशन बताइए इंडिया में, जो इसका पहला बेस बना है, अंबाला एयरफोर्स स्टेशन। हरियाणा में Ambala air force station Rafale jet fighter का पहला बेस बना है। तो यहां पर आप सभी से क्वेश्चन पूछा था कि <clears throat> राफेल जेट जो है फ्रांस की किस कंपनी के द्वारा बनाया जाता है? दसॉल्ट एविएशन के द्वारा। दसॉल्ट एविएशन के द्वारा। दसॉल्ट एविएशन नाम की कंपनी है जो फॉर्म करती है, जो बनाती है, मैन्युफैक्चर करती है राफेल फाइटर जेट्स को। देन 15 क्वेश्चन की तरफ निकल चले हम। India's first human space mission Gaganyaan will not be affected by COVID 19 pandemic, doctor Jitendra Singh. Doctor Jitendra Singh जो यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर हैं, उनके द्वारा यह अनाउंसमेंट किया गया कि भारत का बहुप्रतीक्षित जो एक अभियान है, मानव अभियान चांद के ऊपर, चंद्रमा के ऊपर लूनर मिशन जो है, गगनयान मिशन, जो इंडिया के सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी ऑफ इंडिपेंडेंस 2022 में भारत का बहुप्रतीक्षित ये अभियान जो है चंद्रमा पे लॉन्च किया जाएगा, जहां पर मानव, भारत का पहला मानव अभियान जो है मैन मिशन टू मून जो है वो लॉन्च किया जाएगा। तो union minister doctor Jitendra Singh on June 29 stated that the launch of India's first human space mission Gaganyaan will not be affected by COVID 19। तो इसरो के द्वारा और जितेंद्र सिंह के द्वारा ये आश्वासन दिया गया है कि कोविड 19 करके 2022 में गगनयान का जो एक भेजा जाना जो था एक अभियान, वो अफेक्ट नहीं होगा, वो प्रभावित नहीं होगा। तो pandemic and preparation have been carrying on in the right direction, और इसका जो तैयारी चल रही है वो बिल्कुल सही दिशा में चल रही है। The minister also elaborated about the cabinet decision to encourage private participation in ISRO activities. और मिनिस्टर ने यह भी बताया है कि वो किस तरीके से इसरो के अंदर निजी भागीदारी को बढ़ावा देने की बात कर रहे हैं। He added that the regulatory body in space will provide a level playing field to private players and encourage their participation. तो निजी भागीदारी के लिए इन्होंने एक रेगुलेटरी बॉडी बना दी है जिसका नाम रखा है इन स्पेस, जिसके साथ निजी कंपनी जुड़ेगी और इसरो के अंदर इन्वेस्ट करके वो हमारे स्पेस अभियान को, अंतरिक्ष अभियान को और भी गति देंगे। और इसके अंदर ब्रीफिंग किया कि गगनयान, इस मानव अभियान का नाम, मैन मिशन टू मून का नाम, India's first man mission to moon का नाम गगनयान है, जो भारत के पचहत्तरवीं वर्षगांठ जो है भारत की स्वतंत्रता दिवस, इंडियन इंडिपेंडेंस इन 2022, इसके उपलक्ष्य में यह अभियान लॉन्च किया जाएगा इसरो के द्वारा।
सिक्सटींथ न्यूज की तरफ चलते हैं। स्पोर्ट्स मिनिस्टर किरण रिजिजू, हमारे खेल मंत्री कौन है? Kiren Rijiju launches national anti doping agency app NADA India. तो national anti doping agency app खेल के दौरान खिलाड़ियों के द्वारा नशीली पदार्थ का इस्तेमाल या ऐसे प्रतिबंधित पदार्थों का इस्तेमाल किया जाता है, प्रोहिबिटेड सब्सटेंसेस का इस्तेमाल किया जाता है जो उनके खेल में उनकी ताकत को बढ़ा देते हैं, जिस कारण से एंटी डोपिंग एजेंसी उसको रोकने का प्रयास करती है। तो इसको लेकर नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी जो है उन्होंने पहला ऐप लॉन्च किया है, उस ऐप का नाम रखा है नाडा इंडिया। तो आपको क्या याद रखना है, स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री के द्वारा नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी का पहला ऐप लॉन्च किया गया है जिसका नाम है नाडा इंडिया। कई बार खिलाड़ियों को कम जानकारी होने के कारण वो कई ऐसे पदार्थ को कंज्यूम कर लेते हैं, जैसे अभी रिसेंटली आपने सुना होगा पृथ्वी शॉ, इंडिया के उदयमान खिलाड़ी, बहुत ही प्रतिभाशाली प्लेयर, बहुत ही यंग प्लेयर पृथ्वी शॉ, वो बीमार थे, उनको कुछ खांसी जुकाम हुआ, उन्होंने कफ सिरप जो है ऐसे ही जैसे हम रेगुलर घर में कफ सिरप पी लेते हैं, उन्होंने कफ सिरप पी लिया। तो कफ सिरप पीने से जो उनके बॉडी के अंदर सब्सटेंस पाया गया, जो कुछ पदार्थ पाए गए, उसके कारण उनके ऊपर छह महीने का बैन लग गया। तो कहने का मतलब यह है कि कई बार खिलाड़ी अनजाने में ऐसे पदार्थों का सेवन कर लेते हैं जो नाडा या फिर वाडा, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी के द्वारा प्रतिबंधित, प्रोहिबिटेड माने जाते हैं। तो इस कारण से ये ऐप खिलाड़ियों को और कोचों को जानकारी देगा कि आप इन वस्तुओं का इस्तेमाल ना करें या ऐसे पदार्थों का इस्तेमाल ना करें। तो NADA India was released by Sports Minister Kiren Rijiju. The initiative is an important step towards dope free sports, providing updates and information about the banned substances and their use to aware the athletes and coaches. The Sports Secretary Ravi Mittal and Director General of NADA Naveen Agarwal also attended the launch. India is working towards clean sports. Uh, thus the app helps to create awareness and provide relevant information to athletes. तो यहाँ पर खिलाड़ियों को सारी uh, जो इंफॉर्मेशन है, सूचनाएं वो प्रदान की जाएंगी और इंडिया चाहता है कि वो uh, आगे अपना एक क्लीन स्पोर्ट्स बनाए, मतलब स्वच्छ वातावरण दे स्पोर्ट्स को, जिसमें डोपिंग नाम का जो कलंक है वो इंडिया से दूर ही रहे तो बेहतर है। तो नेक्स्ट चलते हैं न्यूज की तरफ। कुछ न्यूज रह गए, उसके बाद आज ही के सेशन से जुड़ा हुआ हम करेंगे क्विज अटेंड। तो ICC condoles death of legendary West Indies cricketer, WI का मतलब है West Indies cricketer Everton Weekes. तो तीन डब्ल्यू का नाम हमेशा से बड़ा फेमस रहा है क्रिकेट में। Post world war second, world war second के बाद तीन डब्ल्यू का नाम जो है क्रिकेट के इतिहास में हमेशा याद रखा जाएगा। और ये तीनों डब्ल्यू जो है वो वेस्ट इंडीज से बिलोंग करते थे। पहले दो डब्ल्यू जो है उनकी मौत हो चुकी थी, लेकिन अभी करंट जो डब्ल्यू है जिनका नाम था एवर्टन वीक्स, उनकी अभी रिसेंटली मौत हुई है। बहुत ही महानतम प्लेयर इनको माना जाता है। The International Cricket Council on July second 2020 extended its condolences, इन्होंने श्रद्धांजलि दी है, शोक प्रकट किया है, following the passing of legendary West Indies batsman Everton Weekes. Weekes who was a part of famous West Indies trio the three Ws. तो ये तीन लोगों का एक समूह था, जैसे हमारे भारत में त्रिमूर्ति कहा जाता था, सौरव गांगुली, सचिन तेंदुलकर और राहुल द्रविड़ को, ऐसे ही तीन डब्ल्यू का नाम वेस्ट इंडीज की क्रिकेट में बड़ा फेमस रहा। Passed away at the age of 95 years on July 1st. He is also part of ICC Cricket Hall of Fame. ICC ने कुछ प्रतिष्ठित खिलाड़ियों को अपने हॉल ऑफ फेम में जगह दी है, उसमें भी शामिल थे एवर्टन वीक्स। तो Everton Weekes was a top batsman of his era whose performances have been iconic. The three W's comprising Frank Worrell, तो तीन डब्ल्यू का क्या नाम था? Frank Worrell, Clyde Walcott and Everton Weekes had dominated the world cricket in the post war era. Post war का मतलब 1945 के बाद। Weekes was considered the best batsman among the three and was an integral member of one of the best test sides ever. तो Weekes had played a total of 48 test from 47 to 1958. 11 साल में सिर्फ 48 टेस्ट ही खेले, क्योंकि उस समय मैचेस इतने ज़्यादा नहीं होते थे। तो 48 टेस्ट में उन्होंने कुल रन कितने मारे? 4455 रन मारे। तो बहुत ही मतलब 50 से ज़्यादा का इनका एवरेज रहा उस ज़माने में, और बहुत सारे उन्होंने दोहरे शतक और शतक भी मारे। तो एवर्टन वीक्स वेस्ट इंडीज के फॉर्मर क्रिकेटर, जिनको लीजेंडरी क्रिकेटर कहा जाता है, उनकी मौत हुई है। Next, Shashank Manohar steps down as ICC chairman post. तो आईसीसी के चेयरमैन कौन थे? शशांक मनोहर। अभी इलेक्शन होने जा रहा है, तो इलेक्शन से पहले उन्होंने उस पोस्ट से खुद ब खुद इस्तीफा दे दिया है। तो India Shashank Manohar step down as International Cricket Council chairman. He announce this just one week before the election. एक सप्ताह पहले ही उन्होंने, इलेक्शन से एक सप्ताह पहले उन्होंने रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है। डिप्टी चेयरमैन इमरान ख्वाजा, जो सिंगापुर क्रिकेट एसोसिएशन के भी चेयरमैन रह चुके हैं, वो अभी अंतरिम हेड रहेंगे। जब तक इलेक्शन से नया चेयरमैन नहीं चुना जाता है तब तक इमरान ख्वाजा इसके इंटरिम हेड होंगे। शशांक मनोहर जो इंडिया से थे वो आईसीसी के चेयरमैन थे, जिन्होंने अभी रिसेंटली उस पोस्ट से इस्तीफा दे दिया। आपको क्या बताना है? हेडक्वार्टर ऑफ आईसीसी, जल्दी से बताइएगा। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो जी हाँ, बिल्कुल सही आप सोच रहे हैं, इसका हेडक्वार्टर लंदन में नहीं है, इसका हेडक्वार्टर दुबई में है। दुबई में हेडक्वार्टर है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का। नेक्स्ट चलते हैं 19 क्वेश्चन की तरफ। Veteran choreographer Saroj Khan dies of cardiac arrest at the age of 71।
तो 3 time national award winner, veteran Bollywood choreographer, dance शिक्षिका Saroj Khan passed away due to cardiac arrest. दिल का दौरा पड़ने से उनकी मौत हो गई भी रिसेंटली। 71 इयर्स ओल्ड थी। चाइल्ड आर्टिस्ट से अपना काम उन्होंने शुरू किया था। मधुमती मूवी में भी उन्होंने काम किया था as a background dancer. Then उसके बाद उनकी, उनका सफ़र कभी रुका ही नहीं। और in a career spanning 4 decades Khan choreographed nearly 2000 songs. 2000 से ज़्यादा गानों में उन्होंने कोरियोग्राफी करी है, डांस सिखाया है बड़े-बड़े एक्टर्स को। The legendary artist was a recipient of 3 national awards. उनको 3 राष्ट्रीय अवार्ड भी मिल चुके हैं, देवदास मूवी के लिए, जब वी मेट मूवी के लिए और तमिल की मूवी थी श्रृंगरम उसके लिए। तो she won Filmfare awards for movies like Hum Dil De Chuke Sanam, Guru, Khalnayak and Chaalbaaz. और फिल्म फेयर अवार्ड भी उनको इन मूवीज के लिए मिल चुका है। Saroj Khan famous choreographer. Then twentieth question अभी रिसेंटली हमने किया, नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे 29 जून को मनाया जाता है एवरी ईयर, और ये किनका बर्थ एनिवर्सरी कॉमेमोरेट करते हैं? प्रोफेसर पीसी महालानोबिस, प्रशांत चंद्र महालानोबिस के बर्थडे 29 जून को भारत सरकार नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे मनाती है और पहली बार इसको सेलिब्रेट किया था 2007 में, 2007 में। क्यों? क्योंकि सेकेंड 5 ईयर प्लान, अभी मैंने आपको बताया सेकेंड 5 ईयर प्लान 1956 टू 61 किस स्टैटिस्टिशियन के मॉडल पर बेस्ड था, तो वो था नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे जिनके नाम पर मनाया जाता है, पीसी महालानोबिस मॉडल के ऊपर बेस्ड था, जिस वजह से उनका एक रोल जो था भारत के स्टैटिस्टिक्स की फील्ड में बहुत बड़ा था, इस वजह से उनके बर्थडे पे नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे मनाया जाता है। और इसके अलावा उनके मॉडल को फॉलो किया गया था सेकंड 5 ईयर प्लान में, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है। नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। National doctors day celebrated on July 1। इस दिन को सीए डे भी मनाया जाता है, CA day, chartered accountancy day भी मनाया जाता है, जीएसटी डे भी सेलिब्रेट करते हैं इसी दिन को। जीएसटी डे 1 जुलाई 2017 को जीएसटी एप्लीकेबल हुआ था, तो जीएसटी डे भी 1 जुलाई को सेलिब्रेट करते हैं। चार्टेड अकाउंटेंट डे भी सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन सबसे फेमस कोरोना वायरस के टाइम पर नेशनल डॉक्टर्स डे रहा, जहां पर 1 जुलाई को ये सेलिब्रेट किया जाता है। और ये किनके बर्थडे पे सेलिब्रेट किया जाता है? तो it is observed every year to thank the doctors and physicians for their relentless service to humanity. The theme of this year's Doctor Day is lessen the mortality of COVID-19. तो कोविड नाइनटीन से कम से कम मृत्यु हो, उसके ऊपर हमने ये थीम रखा है इसका। The first National Doctors Day was celebrated in July 1991 in India. This day marks the birth as well as the death anniversary of Doctor Bidhan Chandra Roy. तो भारत के प्रसिद्ध डॉक्टर, उनके जन्म और मृत्यु दिवस एक ही दिन था, 1 जुलाई को। डॉक्टर बिधान चंद्र रॉय, उनके जन्म और मृत्यु दिवस के ऊपर ये सेलिब्रेट किया जाता है। और ये सबसे फेमस डॉक्टर थे भारत के और वेस्ट बंगाल के चीफ मिनिस्टर भी रह चुके थे। डॉक्टर बिधान चंद्र रॉय पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री भी रह चुके थे और भारत के मशहूर डॉक्टर, उन्हीं के बर्थडे पे 1 जुलाई को डॉक्टर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है भारत में। Last news, Van Mahotsav week. Van Mahotsav week 1 से 7 जुलाई को मनाया जाता है हर साल। तो Van Mahotsav is an annual 1 week tree planting festival observed from 1 July to 7 July 2020 in India. During this festival, thousands of trees and are planted all over India. तो 1 जुलाई से 7 जुलाई वन महोत्सव, वन का मतलब फॉरेस्ट, महोत्सव का मतलब सेलिब्रेशन, ये मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें ज्यादा से ज्यादा ट्री प्लांटिंग कर सके, वृक्षारोपण जो है हम ज्यादा से ज्यादा कर सकें, जिसको लेकर ये सेलिब्रेट किया जाता है। In 1950 it was started by K M Munshi. K M Munshi जो उस समय यूनियन मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर और फूड थे, तो कृषि मंत्री, खाद्य मंत्री जो थे के एम मुंशी, उनके द्वारा सबसे पहली बार ये स्टार्ट किया गया था 1 से 7 जुलाई 1950। It was started to create awareness in the mind of the people for the conservation of forest and planting of new trees. तो किस तरीके से जंगलों को हम बचा सकते हैं, कंजर्व कर सकते हैं, उसका संरक्षण कर सकते हैं और नए पौधों को कैसे लगा सकते हैं, प्लांटिंग ऑफ न्यू ट्रीज, उसके ऊपर ये बातचीत की गई थी। तो 1 से 7 जुलाई वन महोत्सव वीक। तो इसी के साथ आज का सेशन जो है, न्यू सेशन समाप्त होता है। आज ही के सेशन से जुड़ा हुआ हम क्विज अटेंड करेंगे, तो इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, लाइक करिए कि बहुत बच्चे आज के सेशन को रिवाइज कर सकें और सीधा क्विज में हमारे साथ जुड़ सकें। तो ये रहा पहला क्वेश्चन आपके सामने। India observe Van Mahotsav week from dash to dash July. हमारी टेक्निकल टीम ने शायद आंसर डिलीट नहीं किए है यहां से। तो India observes Van Mahotsav week from dash to dash, तो जल्दी से बताइए आप। तो बिल्कुल सही उत्तर आप सभी का आंसर दिख भी रहा है आपको, ए फर्स्ट टू सेवन जुलाई। बहुत बढ़िया स्वीटी, अर्चना, अमनदीप, अर्शदीप, किशोर, तमन्ना, सुश्री, सोनिया, यशु, हरप्रीत, रुचिका, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का और बहुत खूब आप सभी का उत्तर फर्स्ट टू सेवन जुलाई। तो क्या टेक्निकल टीम ने इस इशू को सॉल्व कर लिया है? तो हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलें जिसमें स्टूडेंट को सहायता ना मिले। नेक्स्ट न्यूज की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्विज की तरफ। बिल्कुल सही उत्तर फर्स्ट क्वेश्चन का right answer is A, that is first to seven July.
Find the bank which has partnered with Swiggy to launch India's first instant digital wallet Swiggy Money. तो स्विगी ने स्विगी मनी रिसेंटली किस बैंक की सहायता से लॉन्च किया है? जसकरण, कीर्ति हमारे साथ जुड़ चुके हैं सभी स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है। किस बैंक के साथ हमने अभी रिसेंटली स्विगी ने स्विगी मनी नाम का डिजिटल वॉलेट जो है वो शुरू किया है? बहुत खूब। चलिए D answer ICICI is the correct answer. Second question का right answer is D. Third question की तरफ चल पड़ते हैं। Who has received the first professor PC Mahalanobis national award in official statistics 2020? तो इसमें से पहला पीसी महालानोबिस अवार्ड किसने जीता है? संगीता रेड्डी, अरविंद पांडे, चक्रवर्ती रंगराजन या बीसी रॉय? जल्दी से जल्दी बताइएगा थर्ड क्वेश्चन का राइट आंसर। थर्ड क्वेश्चन का राइट आंसर इज, बिल्कुल सही उत्तर आप सभी के द्वारा आ रहा है यहाँ पे। चलिए C Rangarajan is the correct answer. तो थर्ड क्वेश्चन का right answer is C and C Rangarajan is the correct answer. Then fourth question की तरफ चलते हैं। National Doctors Day is observed every year on. National Doctors Day कब मनाया जाता है? National Doctors Day is observed every year on. बहुत खूब आप सभी स्टूडेंट्स का उत्तर B first July is the correct answer. National Doctors Day first July. Next fifth question की तरफ, who has authored the book titled Future of Higher Education 9 Mega Trends which was released by Vice President of India M Venkaiah Naidu? तो Future of Higher Education 9 Mega Trends नाम की बुक जिसको M Venkaiah Naidu Vice President of India ने लॉन्च किया, उनके ऑथर का नाम बताइए। T N Manoharan, B Anbuthambi, Lakshmi Narayanan, V Pattabhiram. जल्दी से इसका उत्तर दीजिएगा। बहुत खूब आप सभी स्टूडेंट्स का पार्टिसिपेशन और भागीदारी बहुत ही उत्तम है और इसी के साथ आप रिवीजन कर रहे हैं आज के सेशन का, जो कि बहुत ही हेल्पफुल होगा आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो बिल्कुल सही उत्तर D option V Pattabhiram is the correct answer. D option is the right answer for this question. Fifth question का राइट आंसर इज डी।
नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ, और नेक्स्ट न्यूज ये रहा आपके सामने। Sixth question, which of the following cities has become the first city to place a separate yellow dustbin for the corona residual? तो कोरोना के रेजिडुअल के लिए, कोरोना के जितने भी डस्टबिन है उसको डस्ट करने के लिए एक येलो डस्टबिन नाम का पहला स्टेप किस, अ, सिटी ने अभी उठाया है वो आपको बताना है। सिक्स्थ क्वेश्चन का राइट आंसर। बहुत खूब यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ सभी स्टूडेंट्स बहुत ही अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो सिक्स्थ क्वेश्चन का राइट आंसर आपने देना है यहाँ पे, और बिल्कुल सही, Indore is the correct answer. Madhya Pradesh का ये शहर जो स्वच्छ सर्वेक्षण में भी नंबर वन रहता है और येलो डस्टबिन नाम का पहला स्टेप उठाकर भी ये नंबर वन रहा है, इंदौर, बिल्कुल सही। सेवन क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, समय को जाया नहीं करते हैं, आज के सेशन को हम समाप्त करेंगे जल्दी। और ये रहा सातवां क्वेश्चन आपके सामने, which of the following state और UT has inaugurated India's plasma bank for the treatment of COVID nineteen patients? Uttar Pradesh, Delhi, Punjab, Chandigarh. तो ये क्वेश्चन नहीं था आपके अभी आज के सेशन में, लेकिन आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या है। आप सोच रहे होंगे कि जो फर्स्ट न्यूज आज के डे में कराया था कि महाराष्ट्र ने वर्ल्ड्स लार्जेस्ट प्लाज्मा थेरेपी के लिए प्लेटिना, अ, लॉन्च किया है, वो ये क्वेश्चन नहीं है, ये बिल्कुल अलग क्वेश्चन है कि which of the following state UT has inaugurated India's plasma bank for the treatment of COVID nineteen patient. तो इंडिया का पहला प्लाज्मा बैंक या प्लाज्मा थेरेपी से इलाज कौन से स्टेट या यूटी ने किया था? बिल्कुल सही उत्तर आप सभी का यहाँ पे Delhi is the correct answer. New Delhi, Delhi is the correct answer. Plasma bank जो है सबसे पहली बार दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल ने इसकी अनाउंसमेंट करी थी, जहां पर उन्होंने दो महीने पहले कहा था कि, अ, रिसेंटली कोरोना से जो स्वस्थ हुए, अ, पेशेंट्स हैं, अगर वो अपना प्लाज्मा डोनेट करते हैं तो वो मानव भलाई के लिए सबसे बड़ा कदम होगा। और उन्होंने प्लाज्मा बैंक की शुरुआत अभी हाल फिलहाल में की है। तो India's first plasma bank started by Delhi. तो बिल्कुल सही। Eighth question, recently Saroj Khan passed away, she was a famous, very easy question, she was a famous what? Choreographer, politician, singer या जर्नलिस्ट? चलिए बहुत खूब, एट्थ क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिएगा जल्दी से। और बहुत खूब आप सभी का उत्तर यहाँ पे आ रहा है। Right answer for this question, Saroj Khan, who recently passed away, belongs to, she was a famous, exactly the right answer for this question is A, that is choreographer. Choreographer.
नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ चलेंगे हम और बहुत खूब आप सभी का उत्तर, और नाइन्थ क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। How many Chinese mobile application citing national security has been banned, banned by Indian government? 51, 52, 59 या 63। रिसेंटली इंडियन गवर्नमेंट ने नेशनल सिक्योरिटी का हवाले देकर कितने चाइनीज मोबाइल ऐप्स को बैन किया है? जल्दी से उत्तर दीजिएगा नाइन्थ क्वेश्चन का। उसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन और आज के सेशन को हम समाप्त करेंगे। फिर हमारी मुलाकात होगी अगले हफ्ते मंगलवार को इसी समय सुबह 10 बजे current affairs the wake up show weekly show के अंदर। तो नाइन्थ क्वेश्चन का right answer is exactly C option is the correct answer. C option is the correct answer. Ninth question का right answer is C. Last question of the day, which of the following country has the chair of Association of South East Asian Nation 2020? तो 2020 एशियन नेशन की मीटिंग का चेयरमैनशिप, अध्यक्षता कौन से देश ने करी है? लाओस, सिंगापुर, फिलीपींस, वियतनाम, ये सभी देश एशियान के मेंबर देश हैं, लेकिन इसमें से अध्यक्षता इस साल किसने करी है? तो वो आपको उसका उत्तर देना है। और बहुत खूब आप सभी का यहाँ पर भागीदारी। अंतिम क्वेश्चन है और आज ही के साथ आज का ये सेशन खत्म हो जाएगा इसी आंसर के साथ। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस सेशन के साथ जुड़ने के लिए। और बिल्कुल सही उत्तर इस क्वेश्चन का भी आ रहा है सभी स्टूडेंट्स के द्वारा, B, Vietnam is the current chair of ASEAN 2020। तो बी क्वेश्चन, टेंथ क्वेश्चन का right answer is B option. तो इसी के साथ आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन की हम समाप्ति करते हैं। अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होगी मंगलवार को सुबह 10 बजे weekly current affairs the wake up show के साथ। मैं Kumar Sambhav तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। जुड़िएगा हमारे साथ अगले हफ्ते, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।